Hi hello friend, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज कोई मैं रेसिपी नहीं लाई हूँ, मैं लेके आई हूँ गैस की फ्लेम को किस तरह से ठीक किया जाए। जो गैस की फ्लेम की लो निकलती है वो धीमी क्यों निकलती है, किस कारण से निकलती है और उसको हम रिपेयर किस तरह से कर सकते हैं और घर पे ही हम लेडीजें उसको ठीक कर सकते हैं, झटपट से वो ठीक हो जाएगी। तो उसी का तरीका आज आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। तो ये वीडियो आपको मेरा पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और यदि यहाँ आपको कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछ सकते हो, उसका रिप्लाई मैं जरूर दूंगी। तो देखिए मेरा वीडियो।
तो देखिए फ्रेंड, ये है मेरा gas chulha. तो ये छोटा वाला है, ये एक बड़ा वाला है। तो दोनों को ही मैं आपको चला के दिखाती हूँ। तो दोनों की गैस की फ्लेम जो लो निकल रही है वो किस तरह से निकल रही है देख सकते हो आप, बिल्कुल कम निकल रही है और मैंने फुल कर रखा है जब भी इसकी कम लो निकल रही है। तो दूसरा वाला भी मैं ऑन करके दिखाती हूँ। तो देख सकते हो इसमें लो अच्छी से निकल रही है और इसमें कम निकल रही है। तो आप बोल सकते हो छोटे वाले में थोड़ी कमी निकलती है, बड़े वाले में ज़्यादा निकलती है। हाँ, ये होता है छोटे वाले में कम निकलती है, पर इतनी भी कम नहीं निकलती है कि बिल्कुल ही कम दिखाई दे। ये किस कारण से होता है उसका भी तरीका मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी और इसको सही करके भी बताऊँगी। हम चुटकियों में इसको ठीक भी कर सकते हैं, इसका कारण क्या होता है वो भी मैं बताती हूँ। अब मैंने इसको बंद कर दिया है। अब मैं क्या करूँगी, इसके जो gasstove है उनको हटा देंगे, ऊपर से हटा देने हैं और इसके बैनर हैं उनको भी मैं हटा दूँगी। और आपको हाथ से बिल्कुल नहीं हटाना है, यदि कपड़ा हो या किसी और की सहायता से, चिमटे की सहायता से आपको बैनर को हटाने हैं, क्योंकि गर्म हो जाते हैं। हम जला के दिखा रहे हैं तो ये गर्म हो गए हैं थोड़े, तो मेरे हाथों में जल सकते हैं, इसलिए मैं इन्हों को उठा रही हूँ चिमटे से। तब मैं उठा के और इसको थोड़ा ऐसे पलट दूँगी, उल्टा उल्टा कर दूँगी, मतलब पलट दूँगी। और इसका क्या करना है, जो हमें इसकी कटोरियाँ हैं, जो इस ए, पीछे की साइड जो गैस की नली लगी हुई होती है, उसी जो दो कटोरियाँ हैं, तो इसका जो स्क्रू आप देख रहे हो, तो इसको मैं इसको खोलूँगी, इसको खोलूँगी मैं प्लास की सहायता से। आपके पास जो हो उससे खोल सकते हो, मैं इसको खोलूँगी प्लास की सहायता से। तो इसका जो स्क्रू है उसको हमें निकाल देना है और निकाल के और फिर हम आगे का प्रोसेस शुरू करेंगे। तो ये जम इस तरह से गैस के फ्लेम निकलने का क्या कारण होता है, वो होते हैं जैसे हम दाल कुकर में बनाते हैं और दूध गर्म करते हैं वो भी उफन जाता है, दाल हम बनाते हैं तो वो उफन के बाहर आ जाती है और इनों के बैनरों के अंदर जम जाती है। तो हमें बैनर को भी अच्छे से साफ़ कर लेना चाहिए और ये कटोरी के अंदर भी भर जाती है और गंदगी धीरे धीरे जमा होने लग जाती है। इसके कारण भी हमारे गैस के चूल्हे की धीमी आंच निकलना शुरू हो जाती है और अच्छे से नहीं निकलती, ये भी कारण हो सकता है। और दूसरा कारण ये हो सकता है कि जो ये गैस की पिन आपको दिखाई दे रही है तो इसमें से भी जो कचरा जमा हो जाता है उसकी वजह से भी हम इसमें गैस की फ्लेम धीमी निकलने लग जाती है। तो मैं इसको प्लास की सहायता से खोल रही हूँ, आपको आसानी से खोलना है। यदि आप इस तरह से गलत आउट साइड से खोलने की कोशिश करेंगे तो ये पिन टूट सकती है और फिर आपका गैस का चूल्हा ख़राब हो सकता है। तो इसलिए आपको आसानी से खोलना होगा। तो मैंने ये देखिए पिन निकाल ली है, जो गैस की पिन होती है इसको निकाल ली है। तो आपके पास कोई भी पिन हो, जैसे बारीक सुई हो, वो लेनी है। मैंने साड़ी पिन ली है, उससे मैं साफ़ कर रही हूँ। तो इसके अंदर जो गंदगी होती है वो आके जम जाती है। जैसे गैस सिलेंडर में नीचे गैस होता है, उसके नीचे थोड़ी गंदगी भी होती है, तो वो गैस के साथ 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 आ जाती है और धीरे धीरे आके इसमें जम जाती है। उसकी वजह से भी, उसकी वजह से भी ये गैस की फ्लेम है जो लो है वो कम पड़ जाती है और वो हमारी आँच जो इतनी अच्छे से निकलनी चाहिए वो नहीं निकल पाती है। तो इसके अंदर आके जम जाती है और आपको अच्छे से साफ़ करना है और पिन आपको बिल्कुल बारीक वाली लेनी है, वो अच्छे से साफ़ हो जाए। जो ये बारीक सा दिखाई दे रहा है आपको, सुर होता है इसके अंदर से ही जो गैस निकलती है, तो इसको अच्छे से इस तरह से साफ़ कर लेना है। जो भी इसके अंदर गंदगी जमा होगी वो बिल्कुल साफ़ हो जाएगी और साफ़ होने के बाद में ही गैस की लो अच्छे से निकलने लगेगी। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखना, आपको अच्छी वाली पिन ही लेनी है, कोई ऐसी ना हो जो इसके अंदर ही टूट के रह जाए और निकल ना पाए, तो फिर आपका गैस जो चूल्हा है वो ख़राब हो सकता है और ये पिन भी ख़राब हो सकती है। इस बात का ज़रूर ध्यान रखना। तो ये मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया, आप देख सकते हो इसके सुर आपको अच्छे से मैं दिखा नहीं पा रही हूँ, तो ये दिख रहे हैं ऐसे कैसे दिख रहा है, तो इसका मतलब ये बिल्कुल साफ़ हो चुकी है। तो मैंने इसको पिन की सहायता से बिल्कुल इस तरह से साफ सफाई कर ली है, इसकी गंदगी सब साफ़ कर लिया है। तो इसको दोबारा से मैं लगा दूँगी, इस तरह से इसको लगा देना है। तो इसके अंदर पेज होता है, इसको आसानी से आपको आराम से खोलना है और आराम से ही बंद करना है। और बंद करते टाइम इसको अच्छे से बंद करना है, इसमें लीकेज नहीं होना चाहिए, नहीं गैस धीरे धीरे लीक लीक होती रहती है। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखना, आपको अच्छे से इसको बंद कर देना है, जैसे खोला है उसी तरह से अच्छे से इसको बंद कर देना है, गैस लीक नहीं होनी चाहिए। तो ये मैंने बंद कर दिया, अच्छे से प्लास की सहायता से इसको बंद किया है, तो इसको अच्छे से बंद कर दिया है। और गैस की जो कटोरी है उसको भी मैंने साफ़ कर लिया है, जो इसके अंदर कचरा था उसको भी मैंने साफ़ कर लिया था, तो ये साफ़ कर लिया है। और अब मैं इसके स्क्रू दोबारा से लगा दूँगी, इस तरह से लगा दूँगी इसको, और पेज है इसको मैं लगा दूँगी और इसको प्लास से अच्छे से लगा देना है, ये निकलना नहीं चाहिए। तो इसको अच्छे से प्लास की सहायता से अच्छे से अच्छे से इसको लगा देना है और ये ढीला नहीं होना चाहिए, अच्छे से आपको अच्छे से बंद करना होगा, निकलना नहीं चाहिए। अब मैं इसको सीधा कर लूँगी गैस को, गैस को सीधा कर लेना है और gasstove ये बैनर इसके लगा देना है। तो बैनर मैं दोबारा से इसके लगा रही हूँ।
तो ये बैनर है, उनको भी आप सबको साफ़ करने हैं। मैंने कुछ दिन पहले ही बैनरों को अच्छे से साफ़ कर लिया था, इसलिए मैंने दोबारा से साफ़ नहीं किया है। आप यदि बैनर आपके साफ़ ना हो तो उनको भी अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा। और मैं gasstove के जो हैं स्टैंड, इन्हों को भी लगा दूँगी इस तरह से। और अब मैं क्या करूँगी, आपको गैस की फ्लेम की लो है जो चला के दिखाऊँगी कि अब किस तरह से दिखाई दे रही है, किस तरह से जल रही है। तो आप देख सकते हो, ये देखिए, ये गैस की लो है, पहले कितनी धीमी जल रही थी, आप आप देख सकते हो फुल और जो बड़ा वाला चूल्हा है उससे भी तेज़ मेरे को दिखाई दे रही है इसकी गैस की फ्लेम। तो इसके अंदर जो कचरा था वो अटका हुआ था, इसी की वजह से गैस की फ्लेम की लो कम निकल रही थी। तो ये देखिए फुल निकल रही है, आप देख सकते हो। तो हम लेडीजें इसको सही कर सकते हैं, किसी मिस्त्री को लाने की कोई ज़रूरत नहीं है और हम आसानी से इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान तरीका है, चुटकियों में हम गैस की फ्लेम को रिपेयर कर सकते हैं। तो ये हमारा गैस की फ्लेम को रिपेयर करने का तरीका आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye friend.